और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब बटन यहाँ पे दबा दीजिए। हम अच्छे अच्छे स्टॉक्स बताते रहते हैं और बुरे स्टॉक्स भी बताते रहते हैं, तो बुरे स्टॉक्स से दूर रहिए, अच्छे स्टॉक्स को अपने पोर्टफोलियो में जगह दीजिए। आइए आगे की ओर बढ़ते हैं। हम जिस स्टॉक के बारे में बात करेंगे वो एक ऐसी कंपनी है जो घर घर में यूज़ होती है। मतलब अगर आप हर दिवाली अगर आप त्यौहार मनाते हैं तो घर में पेंट करते हैं, आप समझ गए होंगे कि मैं पेंटिंग कंपनी से बात कर रहा हूँ। और नया घर आप लेते हैं तो पेंटिंग करते हैं, या कुछ साल हो जाते हैं कि लगा कि फेड हो गई है पेंटिंग कलर हमारे घर का, तो पेंटिंग करते हैं। <clears throat> तो पेंट से रिलेटेड कंपनी है और उस कंपनी का नाम है Asian Paints. आइए हम उस धाकड़ कंपनी के बारे में बात करेंगे कि आप अगर उसका स्टॉक लें तो कितना आपको पिछले पाँच दस सालों में उन्होंने रिटर्न दिया है और आगे आने वाले समय में, क्योंकि अभी तो सबके पास अपना घर होगा तो इसकी डिमांड तो ज़बरदस्त बढ़ने वाली है। चलिए बढ़ते हैं। इस स्टॉक का नाम है, इस कंपनी का नाम है Asian Paints लिमिटेड। और जो देखिए यहाँ पे 22 मार्च 2019 को इसका जो क्लोजिंग प्राइस था फ्राइडे को चौदह सौ सत्तर रुपये सत्तर पैसे, और 52 वीक लो बनाया था दस सौ बानवे रुपये पंद्रह पैसे और हाई था चौदह सौ नब्बे रुपये साठ पैसे। और ये देखिए यहाँ पे सेंटीमीटर में लोग कह रहे हैं कि 100% लोग कह रहे हैं buy buy it buy it. Market cap है एक लाख इकतालीस हज़ार उनहत्तर करोड़ का। ईपीएस है, अर्निंग पर शेयर है बाईस रुपये साठ पैसे और पी है इसका सिक्सटी फाइव का, पी थोड़ा ज़्यादा ही रहता है इनकी सारी कंपनियों का। और बुक वैल्यू है 91 का, प्राइस टू बुक है sixteen point one four, industry P है sixty two point five eight, deliverable है 52% के आसपास। ज़बरदस्त गुड क्वालिटी की कंपनी है as per management risk, growth and capital structure. Sales growth है 9.19%, EBIT growth है 13.48% और नेट डेट टू इक्विटी है नेगेटिव। और वैल्यूएशन देखिए एक्सपेंसिव पे है, क्योंकि थोड़ा सा इनका वैल्यूएशन एक्सपेंसिव रहता है और ये कम वैल्यूएशन अभी कम प्राइस पे यहाँ पर जब दस सौ पे आया था तब भी ख़रीदना चाहिए था। और मुझे लगता है कि लॉन्ग टर्म पर्पज़ से अगर आप ले रहे हैं पाँच साल, दस साल, पंद्रह साल, बीस साल, ऐसे स्टॉक्स अपने पोर्टफोलियो में लंबे समय के लिए रखे जाते हैं कि एक तो ज़बरदस्त रिटर्न भी देती रहती है, प्लस डिविडेंड भी अच्छा खासा आपको देती हैं। और दिग्गज कंपनियां होने की वजह से इनमें कोई ख़तरा नहीं रहता कि कोई अचानक इसमें बुरी खबर या सेंसेक्स ज़्यादा टूटा तो ये सब बैठ ही जाएंगे, ऐसा कुछ नहीं होता।
तो देखिए आर ओ सी ई है thirty six point five one percent का, आर ओ ई है इसका twenty three point eight two percent का। फाइनेंशियल ट्रेंड है इसके पॉजिटिव और स्कोर है सात का। अब रिटर्न देखिए यहाँ पे इन्होंने दिया है दस सालों में अठारह सौ पैंसठ परसेंट का, मतलब आपके पैसे को अगर आप मान लीजिए दो लाख, पाँच लाख, दस लाख, एक लाख, एक हज़ार जो भी आप लगाते तो आपका अठारह सौ पैंसठ परसेंट का रिटर्न मिल जाता। <coughs> सॉरी, फाइव इयर्स में वन नाइन्टी वन परसेंट का है, फोर ईयर में एट्टी वन परसेंट का, थ्री ईयर में seven two percent, seventy two percent का, दो सालों में अड़तीस दशमलव सात पाँच परसेंट का, एक साल में बत्तीस परसेंट का, <clears throat> सॉरी ईयर टिल डेट में सेवन परसेंट का, सिक्स मंथ्स में ट्वेल्व परसेंट का, थ्री मंथ में पाँच, वन मंथ में पाँच, एक वीक में दो और वन डे में एक परसेंट का। मतलब आपका, आपको कभी भी निराश नहीं किया। मतलब जब भी आपने पैसा लगाया है तो नेगेटिव में नहीं है, भले ही चाहे दो रुपये बढ़े हों, चाहे सौ रुपये बढ़े हों, चाहे हंड्रेड परसेंट उसका प्रॉफिट हो रहा हो, चाहे, लेकिन क्या होता है लॉन्ग टर्म में ऐसी कंपनियों में, दिग्गज कंपनियों में देखिए ज़बरदस्त दस सालों में कितना भयानक रिटर्न मिला हुआ है। और दूसरी बात है, अभी तो इसमें और भी आने वाले समय में ये बहुत सेक्टर जो है पेंट का चलने वाला है, क्योंकि अभी इतने घर बनेंगे, इतने ज़्यादा घर बनेंगे, लोगों को हर साल इसकी ज़रूरत पड़ती है, घर घर में पेंटिंग होती है अपने हिसाब से भी। कल अभी हम इसके वेबसाइट पे भी चलेंगे कि लोग कुछ ऐसे कंसल्टेंसी भी प्रोवाइड कराते हैं, आपको किस हिसाब से कलर मैच करना है, वास्तु के हिसाब से, या <laughs> देखते हैं आगे। तो ये रहे इसके रिटर्न ज़बरदस्त। और फाइनेंशियल हम देख लेंगे इनके फाइनेंशियल। देखिए यहाँ पे जो है क्वार्टर के सितंबर अठारह तक दिसंबर अठारह में चौदह परसेंट की बढ़त है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट में भी thirty three point zero one percent की बढ़त है और ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी इसका दो परसेंट ज़बरदस्त ऊपर है, जो कि ये अच्छी बात है। और नेट प्रॉफिट भी अट्ठाईस परसेंट, उनतीस परसेंट के करीब है, बहुत बेहतरीन। एनुअल रिटर्न्स भी हम देख लेंगे, दिखाई देते हैं आपको। देखिए एनुअल रिटर्न्स में मार्च सत्रह से मार्च अठारह के यहाँ भी पौने तीन परसेंट, ढाई परसेंट के करीब अपसाइड है और ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी में सात परसेंट के अपसाइड पे है। नेट प्रॉफिट भी पाँच परसेंट के अपसाइड है और ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी मेंटेन कर लिया है इन्होंने, ज़ीरो दशमलव एट वन परसेंट की अपसाइड है। शेयर होल्डिंग में देखिए यहाँ पे फिफ्टी टू परसेंट की शेयर होल्डिंग है करीब और ग्यारह परसेंट यहाँ पे थोड़ा सा इन्होंने ग्यारह दशमलव बारह परसेंट के करीब इन्होंने जो है अपनी होल्डिंग को गिरवी रखी हुई है। तो ये एक थोड़ा सा कमी, लेकिन बहुत बड़ी ऐसा कम, कमी नहीं है। इतनी बड़ी कंपनियों में थोड़ा सा ज़रूरत पड़ जाती है फंड वन की। और म्यूचुअल फंड्स की थर्टी सेवन स्कीम्स ने पैसे लगा रखी हैं, एफ I S की छः सौ छियासी मतलब fifteen point six seven percent की होल्डिंग है। और <clears throat> यहाँ पे इंडिविजुअल हैं खुदरा ग्राहक ग्यारह दशमलव नाइन फोर परसेंट की और highest public share holder L I C life insurance corporation of India पाँच दशमलव दो दो परसेंट की इनकी होल्डिंग है। आप एल आई सी भी आपने ले रखी होगी कुछ पॉलिसी, घर घर पॉलिसी लेते हैं लोग, तो देखो वो आपके पैसों को अच्छी जगह लगाते हैं और खुद ही ज़्यादा रिटर्न कमा लेते हैं, आपको तो <laughs> कितना देते हैं तो पता ही है। एनीवेज, अब देखिए पेंट से रिलेटेड कंपनी Asian Paints है, 1945 से काम कर रही है। डिविडेंड दो रुपये पचासी पैसे का 2018 अक्टूबर को दिया था, इस साल भी देगी। और मार्केट कैप हम देख चुके हैं, अपनी इंडस्ट्री में नंबर वन कंपनी है। पेंट से 98% की इनकम है और होम इम्प्रूवमेंट से इनको 1.94% की इनकम है। पर Asian Paints, अभी देखिए यहाँ पे ये जो टू हेल्प यू डिज़ाइन, अगर आपको घर में अपने आप को home painting, we use certified green products with quick applications and lower drying time, latest mechanized tools and robust robust project management for on time delivery, ensure great painting experience. तो ये वेबसाइट पे भी जाके आप चेक कर सकते हैं अपने घर को अगर पेंट करना चाह रहे हैं, अगर आप स्टॉक भी खरीदना चाह रहे हैं तो देखिए आपको भी थोड़ी सी रिसर्च करनी चाहिए, क्योंकि इतनी बड़ी वेबसाइट है, बहुत सारे इनके बहुत प्रोडक्ट्स और उनके बारे में डिटेल्स लिखी हुई। अगर मैं पढ़ूंगा तो कम से कम <laughs> हम वीडियो बन जाएगा आधे घंटे का, ज़्यादा ही बन जाएगा। वुड सोल्यूशन है, आपको घर पे किस प्रकार का ये सब स्ट्रक्चर देना है, वाटर प्रूफिंग सोल्यूशंस हैं। तो कहने का तात्पर्य है कि Asian Paints सिर्फ पेंट ही नहीं बेच रही है, आपको सोल्यूशन भी प्रोवाइड करा रही है। आने वाले समय में तो बहुत ज़बरदस्त स्टॉक भागने वाला है, दिग्गज कंपनियां हैं। और अगर आपको लगता है, कभी-कभी होता क्या है कि कुछ इन्वेस्टर्स चाहते हैं कि जो है हमें छोटी जो है अमाउंट का, जैसे स्टॉक प्राइस प्रीमियम जो है छोटा हो, क्योंकि कुछ, कुछ लोगों को थोड़ा सा अच्छा लगता है छोटा, जैसे इसका भाव चल रहा है चौदह सत्तर रुपये है ना, अगर नीचे आता है तो भी खरीदिए, ऊपर आता है तो भी आप अगर एस आई पी कर रहे हैं तो भी हर महीने कुछ ना कुछ डालते जाइए, या छः महीने में जब भी आपकी सहूलियत के हिसाब से। और लगता है कि ये थोड़ा सा हमारे बजट में नहीं रहता तो आप एक बर्जर पेंट भी, बर्जर पेंट का हम देख लेते हैं क्या भाव है, वो भी अच्छी कंपनी है। देखिए बर्जर पेंट भी तीन सौ चौदह रुपये का है। तो दोनों कंपनियां शानदार है, दोनों के रिटर्न्स भी अच्छे हैं, तो ऐसा कुछ नहीं है, प्राइस से price doesn't matter, long term के लिए अगर आप ले रहे हैं तो प्रीमियम डजेंट मैटर। तो दोस्तों आशा है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। और हाँ, मैं एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा कि अगर आप कोई भी स्टॉक खरीदते हैं या बेचते हैं तो अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से या फिर अपनी सूझबूझ से ज़रूर उसमें आप ये सारा काम करें। हमारा काम है कि आपको अच्छी कंपनियों के बारे में बताना, आपको अलर्ट करना अगर कोई बुरी कंपनी है, और जो डेटा उपलब्ध होते हैं उन्हीं के आधार पर हम आपको बताते हैं। Thanks for the watching video, thank you.